Hey guys welcome back to the channel और आज के इस वीडियो पे हम लोग जो है इस स्टॉक के बारे में डिटेलली डिस्कस करने वाले हैं। स्टॉक का नाम है ASIANTILES। बट डिस्कशन करने से पहले डिस्क्लेमर जान ले कि मैं किसी भी तरीके से आप इस, इस स्टॉक पे ना बाय ना सेल ना इन्वेस्टमेंट करने के लिए कोई भी टिप्स दे रहा हूँ। अगर आपको इस स्टॉक पे कुछ भी प्लान करना है, आप एक बार सेबी रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट या इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र का हेल्प ले लें, वो आपको बहुत अच्छे से गाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस स्टॉक के बारे में प्राइस एक्शन। थोड़ा सा पिछले प्राइस एक्शन को जान लेते हैं। करेंटली अगर आप देखोगे प्राइस ने 2022 से, ठीक है, 2022 से एक टाइट साइडवेज यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है, अभी 2024 देखने को मिल रहा है। तो ये जो साइडवेज है ना, मैं कभी भी इस तरीके का साइडवेज में कभी भी स्टॉक को प्लान नहीं करता हूँ जब तक कि मुझे खुद एक कंफर्ट ना लगे कि हाँ भाई प्राइस एक्शन अभी ऐसा बना चुका है, अब इस स्टॉक पे कुछ प्लान करने का टाइम आ चुका है, राइट। सो अगर आप इस स्टॉक को ध्यान से देखोगे, काफ़ी बढ़िया स्टॉक है, बहुत ही प्यारा स्टॉक है। मुझे इस स्टॉक पे कुछ भी like on the basis of technical analysis मुझे कोई भी प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा है। बट अगर आप फंडामेंटल भी देखना चाहते हो, और देखना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप इस स्टॉक पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो इसका फंडामेंटल जानना भी आपका बहुत ज़रूरी है। तो देखिए, मैं ज़्यादातर टेक्निकल एनालिसिस को ज़्यादा वेटेज देता हूँ as compare to fundamental analysis, क्योंकि फंडामेंटल एनालिसिस पे आपको सिर्फ डेटा दिखाया जाता है जो कि मुझे लगता है कि इजीली मैनिपुलेट किया जा सकता है। सो इसीलिए अगर हम बात करें टेक्निकल एनालिसिस की, कैंडल स्टिक की, तो यहाँ पे कोई भी किसी भी तरीके से मैनिपुलेशन हमें देखने को नहीं मिल सकता। ना आप इस कैंडल को बदल सकते हो, ना मैं इस कैंडल को बदल सकता हूँ। जो कैंडल बन चुका है मतलब बन चुका है, राइट। सो इसीलिए मैं ज़्यादातर टेक्निकल एनालिसिस पे फोकस करता हूँ। अब बात करते हैं इस स्टॉक पे। अगर आप देखोगे थोड़ा सा ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन, मतलब ये ओवरऑल जो पिक्चर है ना, थोड़ा सा ग्रीन कैंडल पे ज़्यादा फोकस करिए और रेड कैंडल पे भी फोकस कीजिए। आपको सबसे ज़्यादा क्या देखने को मिल रहा है? आपको सबसे ज़्यादा ग्रीन कैंडल देखने को मिल रहा है, मतलब हर एक एरिया पे बहुत अच्छा बाइंग चल रहा है। हालांकि रेड कैंडल भी है बट उतने ज़्यादा नहीं है जितने हमें ग्रीन कैंडल देखने को मिल रहा है, राइट। अगर हम इसी चीज़ को वॉल्यूम के साथ कंपेयर करें तो आप वॉल्यूम भी देख सकते हो, लाइक यहाँ पे दस सत्रह अप्रैल को अच्छा खासा वॉल्यूम जनरेट हुआ था, उसके बाद अगस्त में यहाँ पे अच्छा खासा वॉल्यूम जनरेट हुआ था, और अगेन ये जून जुलाई अभी अगस्त चल रहा है, आई मीन सितंबर चल रहा है, तो यहाँ पे भी अच्छा खासा वॉल्यूम जनरेट किया है, राइट। सो अभी इसका प्राइस एक्शन मुझे बहुत ही प्यारा इसीलिए लग रहा है क्योंकि ये बार बार एक न्यू हाई को ब्रेक कर रहा है। अगर आप देखोगे यहाँ पे एक हाई बनाया था, ठीक है, आप यहाँ पे देखो यहाँ पे एक हाई बनाया था, उसके बाद प्राइस डाउन आया भले ही, बट यहाँ पे इसका लो भी ब्रेक किया है, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखोगे प्राइस ऊपर गया, ये एक न्यू हाई बनाया यहाँ पे, इसको ब्रेक किया है, ठीक है।
उसके बाद इसको भी ब्रेक किया है और फाइनली जहाँ पे हम लोग का रेजिस्टेंस पॉइंट था वहाँ पे प्रॉपर हिट किया है, अगेन डाउन आया है। डाउन आने के साथ जो हम लोग का यहाँ पे ये जो सपोर्ट लेवल है आप देख सकते हो, इसको ब्रेक नहीं किया है, जो कि मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। मैं बस वेट कर रहा था कि भाई अगर ये ब्रेक करता है तो हम लोग इस स्टॉक को ही छोड़ देंगे, बट लकीली अगर आप देखोगे इसका प्राइस एक्शन इतना प्यारा है, यहाँ से ही देखिए वापस से बाइंग क्रिएट हुआ और एक यहाँ पे साइडवेज किया और एक यहाँ पे देखिए प्रॉब्लम क्या रहा ना कि यहाँ पे टेस्ट किया, यहाँ पे टेस्ट किया, यहाँ पे टेस्ट किया। अब अगर फ्यूचर में वापस से मुझे कभी इस लेवल पे आने देखने को मिलता है ना ये स्टॉक, तो उससे बढ़िया क्या ही हो सकता है, ठीक है। और मुझे नहीं लगता कि इतने साइडवेज हो जाने के बाद प्राइस यहाँ से डाउन आ जाएगा, ठीक है। तो डाउन आने से भी तो और बेटर तरीका है, मतलब कि एक अच्छा तरीका है कि आप इसको एवरेज कर सकते हो, ठीक है। तो मुझे तो नहीं लगता कि नीचे आएगा बोल के, but for the safety side आप इसको एज अ बैकअप भी प्लान कर सकते हो। अगर नीचे आता है तो आप उसको एवरेज भी कर सकते हो, राइट। तो करंट प्राइस एक्शन हम लोग को वीकली चार्ट पे हमें ये समझ में आ गया। अब एनालिसिस की अगर हम बात करें ना, तो आपको देखिए मैंने वीकली में तो समझा दिया, आप इसको कोई भी टाइम फ्रेम पे समझ सकते हो। ये डिपेंड करता है trader to trader, analyst to analyst, ठीक है। मैं हर टाइम फ्रेम पे कंफर्टेबल हूँ, चाहे वो वीकली हो, डेली हो, कुछ भी हो, ठीक है। डेली पे भी अगर आप देखोगे सेम ही प्राइस एक्शन आपको देखने को मिलता है, ठीक है। कोई अलग सा इसमें प्राइस एक्शन नहीं, वही जो वीकली चीज़ में वीकली में हुआ वही आपको डेली में देखने को मिलेगा, ठीक है। सो बस मैं वेट कर रहा हूँ, अगर ये प्राइस और थोड़ा सा डीप लगाएगा तो मैं यहाँ पे भी कुछ इन्वेस्टमेंट इसमें प्लान कर सकता हूँ। ऑलरेडी हमारे जो टेलीग्राम के मेंबर्स हैं उनको मैंने बता दिया कि एग्जैक्टली आप इस लेवल से प्लान कर सकते हो, तो अगर आपको भी ज्वाइन करना है तो आप उसको देख सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, आप वहाँ से भी इसको ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। और इसका जो है मैंने इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे ऑलरेडी मैंने पोस्ट भी कर दिया, आप चाहें तो उसमें भी देख सकते हो, ठीक है। और उस पर फॉलो भी कर लेना ताकि मैं कोई भी स्टॉक के अपडेट डालूँ तो आप उसको बहुत अच्छे से उसको देख सको, राइट। सो ये था एशियन टाइल्स के बारे में। अब अगर हम टारगेट की बात करें तो मैं इसका टारगेट ओपन रखने वाला हूँ। कोई भी टारगेट नियर बाय मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है इसको लंबा टाइम होल्ड करने में। बट अगर आप इसमें इन्वेस्ट करने का प्लान कर रहे हो तो एक बार आप अपने तरफ से एनालिसिस कर लो, इस स्टॉक पे क्या है क्या नहीं है, आपको भी जानना बहुत ज़रूरी है। फंडामेंटल्स को भी आप देख सकते हो कि कंपनी का फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या है, डेप्ट में है या नहीं है, किस तरीके से अभी ये कंपनी का जो फाइनेंशियल स्टेटस है वो भी आप देख सकते हो। सो बहुत कुछ डिपेंड करता है अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हो तो। बट मैं कम्प्लीटली टेक्निकल एनालिसिस पे ही ज़्यादा डिपेंड करता हूँ, क्योंकि वही मुझे बहुत अच्छा आ, कह सकते हो कि रिटर्न दे, देखने को मिला है, राइट।
सो, अगर हम बात करें थोड़ा सा वीकली पिक्चर को शिफ्ट करते हैं और अगर हम देखें यहाँ पे जो सेलिंग है मुझे नहीं लगता कि कुछ खास है सेलिंग। अगर एक टॉप के लेवल के हम पकड़े तो 280 से लेके 300 तक का एक ओवरऑल टारगेट होना चाहिए। बट अगर आप देखोगे 87 का भी आसपास चल रहा है तो मुझे लगता है कि अगर आप मेज़र करोगे यहाँ से लेके यहाँ तक तो 187 200 परसेंट आसपास आपको आरओआई तो देखने को मिल जाएगा, ठीक है। सो इस स्टॉक को आप रेडार पे रखो, बहुत ही प्यारा स्टॉक है, राइट। सो अगर मैं कहूँ कि इस स्टॉक पे क्या करना चाहिए तो आप समझदार हो, राइट। सो मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो पे, बाय।